कलमने मडियो अवाज नोबत हवे यूट्यूब पर सब्स्क्राइब करो अने मेर वोटे ली अपडेट्स नोबत ना अल्पस नववाद मा अपनू हार्दिक स्वागत जे जामनगर ए धर्मनु धाम जे छोटी कासी कहवाई जे पड़ साथे साथे संगीत नी पड़ा नगरी जे संगीत नी नगरी ने याद करिये तो आदितिराम घरानानू आ नगर के जेनी अंदर स्रवनकुमार विनोद राठोड जेवी विभुतिये आगल वावी जे तो ए भूमी उपर जे दर महिना मा पांचती वदू कारेकरमों सं मुहमद रफी साहब होई के किसोर साहब होई के खन्ना होई यहनी स्रदान्जली आमें चुकता नसी त्यारे आवाज एक कारेकरम मा जामनगर ना आपड़ा एक महमान बने आचे वो यहमनू नाम नी आपू यहमना आवाज ने ज माणिये आने फची आपड़े यहमना परी तेरी कसम ओ हो हम दिल दे चुके सानों तेरे हो गए है हम तेरी कसम तेरी कसम संजय लिला बंसाड़ी ने आफ़ल हम दिल दे चुके सनम एना प्लेबेक सिंगर आपना जामनगर ना आज महमान बने आचे आराय ग्रूप ना अग्यार मा वर्षना कारेकरम मा त्यारे नोबत ना अल्प संवाद मा नानों वो संवाद एमनी साथे करिये सलमाद साहिव आप फिल्ड ने अंदर कई रीते प्राव्याश है याने कि कैसे इस फिल्ड में आप आए जी एक्शली क्या है मैं पढ़ा ही करता था उस टाइम पे में कंपोडिशन में रफी साहब को मैं बहुत पसंद करता हूं मेरे उस्ताद रहे रफी साहब मैंने उनको उस्ताद माना देखा तो नहीं उनको मगर स्कूल के अंदर कंपोडिशन में गाता था तो वहां से मेरे ममी डैडी चाहते देखे मैं कुछ और काम करें मैं मास्टर हूँ कटर मैं टेलर हूँ अच्छा टेलरिंग गला कटते कटते गला बनाने लगे तो पढ़ाई के साथ साथ काम किये उसके बाद फिर मगर शौक था तो वहां से शौक पढ़ा मुझे गाने का बराबर तो य आते गया दिल्ली से मैं थो यह मुझे मंखे मंब्य जाना है में मुझे एक महीने के लिए मुझे कुछ लगा एक साल के लिए एक साल के लिए अगर ठीक लगा तो मुझे आपका परिवार संगीत से जुड़ा हुआ है तो यह उनके बारे में कुछ बताए कौन मेरे डैड़ी Classical singer, मेरे मामा मेरे खानदानी, मेरे दादा बादा बहुत अच्चे singer थे और मेरा खानदानी है चला आ ह। जला रहा ह। मुझिक तो खून में ब्लड में है यानि कि आपके गुरू मेरे गुरू उस्ताद अकबाल खाँ साब है दिली घराना से फिर मकबूल खाँ साब है फूल सिंग जी और मेरे मामा जी है मौहमद आसिम मेरे डैडी अज़े मैंने सुना है कि आपने मुकेश जी की स्कूल से पढ़ा ही किया तो किसा मैं सूस कर रहे है जी मैं खुशनसीब हूँ कि मुकेश सहाब एंपी बॉइस दिली के अंदर स्कूल है वहां से पढ़ाई कि उन्होंने और सेकिंड मैं भी वहीं से पढ़के और इसे प्लेबेक सिंगर बना अच्छा मेरा केरियर स्टार्ट मैं पढ़ाई वहां से करके यह बुंबाई है और मालिक का एक करम रहा मेरे बड़ों की आशिरवात दुआ हैं जो एक महीने में मैं दलीब कुमार साथ सहरा बानोजी से मिल लेया एक महीने के अंदर ये मुझे दलीब कुमार साथ के सामने ऐसे बैठने का मौका मिला और मुझे सबसे पहला बरेक दलीब कुमार साथ सहर लिप साब आये, recording में मेरी वोईस को record किये, उनके दुआएं आशिरुवाद मिला मुझे, वहां से मेरा career स्टार्ट हुआ. तो इसके बाद, जैसे कि आपने शुरुआत हमारे गाने से हम दिल दे चुके सनम, वहां कैसे पोँची? यह मेरा पहला गीत था हम दिल दिच्छो के सनम जैसे कि गाना गाने के बाद मुझे एक होसला मिला हिम्मत मिली कि दलिप साफ के सामने में बैठा हूँ मुझे ब्रेक मिला तो लोगों से मिलता गया मुलाकात करता गया लक्षमी गान पैरेलाल जी मुझे बहुत सपोर्ट किय प्यारे जी लक्षमी जी तो उनका प्यार मिला उनका सपोर्ट मिला उनके मिजरे अक्षन में गाने का मौका मिला उनके साथ शो करने का मौका मिला और प्यारे जी नहीं फिर मौन्टी शर्मा है जो प्यारे जी के भतीजे हैं जिन्होंने हमदिल दुच्छे को सना मरेंच किय मिजराटर थे हैं मुझे इसमाइल दरबार जी से और संजी लिला बंसाली के समने गाने का है, इनकी फिल्म में गाने, तो कैसा महसूस किया, कितनी प्रिपरेशन की तहीं है, यकिन माने कि मुझे खुद को नहीं मालूम था कि मैं इतनी बड़ी हस्तियों के साथ बैठ रहा हुँ उठ रहा, मुझे मालूम नहीं था कि मेरे गाना इतना बड़ा हिट होने वाल जेली डबंवासघ ये पास लेकर मुझे इसमाइल दरबार जी और मुझे मेरा गाना सुन वहां पर मेरी आवाज कृसे पूंसा मेरी जस मुत व्यार का राज शुनो यह गाया मैंने और इसमाइल जी जब मुझे बंसाली जी को सुना तो इसमाइल जी को बोला बंसाली जी ने ठीक है इसमाइल मुहमद सलामत पर ट्राई करते गाना मुझे बोल दे रहे तुम फाइनल नहीं समझना हम तुम्हारी वोईस टेस्ट करेंगे तो उस तरीके से मुझे बोला गयाता है कि रफा को गवा रहे हैं मैं किसी का नाम लोगा है बड़े-बड़े सिंगरों ने यह गाने को गाया और काफी लोगों से गवाया मगर मेरी खिसमत में यह गाना था सबसे बड़ी बात है सर आपको बता दू है कि जब मुझे यह गाना रिकार्ड आप फिर दूसरे सिंगर्स गाये तो मैं ओमबे से पिर दिल्ली चला गया मैं ने का फी मेरे तो है म beggar kıt इनके चला गयता ह। घॉर ऑफके नम्म्र होते थे तो पिर मुझे ध।ंडा गया कि मुझे मुझे भुला गया कि मुझे बुला गया दिल्ली से कर वहां मुमत स्लाम तो वो खुशी एक अलगी खुशी थी उस टेम वो गाना रिकार्ड हुआ तो फिर मेरी वाइस उड़ गई थी वहां से तो फिर मुझे डबिंग के लिए बुलाया किया कि गाना तो रफी सहाब जहां पर मौजूद है रफी सहाब का मजार कब्र है सांता करूज में उनके साम सामने रिकार्ड हुआ यानि एक तो फ्रैडे यानि कि जुमा और रफी सहाब की मौजार यानि यह दूआ इतना बड़ा हिट गाना और उनका अशिरवाद उनकी दूआ मिली मेरे मावाब की दूआ है वो गाना इतना बड़ा हिट हुआ है तो मेरी लाइफ में यह गाना आ मंजिले उनही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंक से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है और हम आपके बच्चों की होसला अवजाई के लिए हाजिर है यहां है अनुभवी काउंसलर जिससे शिक्षा बोज नहीं बलकि मौज बन जाती है 29 सालों से सफलता के शिक्रों को फता करते हुए इस वर्ष परिक्षाओं में ठकरार केवल और आसोंदरिया मंथन ने गुजरात में टॉप किया है और इस वर्ष स्कूल के 75 से ज्यादा विध्यारतियों ने हिंदुस्तान की टॉप कॉलेजिस में दाखिला लिया है ब्रिलियंट अ कम्प्लीट स्कूल विध चांस फो हंड्रिड पर्सन स्कॉलर्शिप जो आपको रखे आगे टेमो क्लास 25 मार्च दो हजार उनी से शुरू एक वीक डेमो तो बनता है यारो चेर्मेन श्री अशोग भट और मैनेजिंग डिरेक्टर श्रीमती उश्मिता भट हमारी एक नई ब्रांच शुरू हो रही है प्रगती पार्क पार्ट टू कृष्ण नगर में रोल फोन लगाया जाए ब्रिलियन स्कूल और साइंस अंकार्ज लिंडाले जामनगर ब्रिलियन स्कूल और साइंस अंकार्ज आप गाने में सबसे ज्यादा रफीश आपको पशंद करते हैं अब है उस्ताथ हैं सबको पसना जी कि शोरदा मुखेश जी सभी अगर रफीषम और को मैं आइडेयल अभी तक तक कितने लोगों के साथ अपने गाना गया है बहुत सारे सिंगों अश्र जी के साथ मैंने गया फिल्म हथियार में थामरे थावा नजर-णजर में दू गाने क और कौन कौन सी फिल्म में आपने ये गाने गाया है मेरी पहली फिल्म थी हम दिल दे चुके सनम उसके बाद आये फिल्म देवदास किसना शक्ती बाज हतियार 1931 शहीद मेरे ब्रदर की दुलन मैं कृष्णा हूँ 31st अक्टूबर तो ऐसी सारी बहती फिल्म में गाया हूँ अच्छा हमने सुना एः जैसे कि मोधी साभ को इफार वीजा नहीं मिलने पर वो बड़े महान बन गए आप का भी ऐसा सुना है कि अमेरेका का वीजा नहीं मिलता है तो यह बात सही है नहीं में बताता हूं आपको कि मोडी साहब को विजल मिल था उस टैम पहली बार ने अमेरिका गया था उसी टैम पर मुझे विजल मिल गया था उस टैम पर था फिर एक टैम ऐसा हुआ कि शारूख जी मायनमिस खांजिव फिल्म बन रहे था उस टैम पर तूर के लिए जा रहा था तो उसमे शारुख्षान साथ उनकी सेकेटरी और आप ने देखो है gotta चारुख्षान को वीज़ाई ने दिया तो उसमें पहांट जन गोंए नहीं है geto उसमे एक मेड़ी ता उसमें में यूझे में मिल गया था वीज़ाई ricada बाद में वो मुझे विज़ा हम सब को मिल गया था तो उनके साथ भी काम करने का मौकर में अमेरिका गया शारुकान साथ के साथ और आपको कौन के साथ आप उन फोर्गेटबल अभी शेख बच्छन ऐश्वरिया अमिताब बच्छन जय बच्छन जी रितेज देश्मुग व और क्रिश्ण आप काफी सारे सिंगर्स भी सब एक्टर से बच्छा आजकल मैंने सुना है कि प्यारे लाल जी के साथ भी आप काम करते हैं तो बहुत उनका प्यार है प्यारे जी आज जितने भी शोज हो रहे हैं उसमें वो मुझे रखते हैं मैं खुश नसीब हूँ कि लग रहा है अप सबसे पष्ञारा इक बात बोलू आए लव गुजराथी मुझे गुजराथी पासंद है क्योंकि इतने प्यारे होते हैं इतनी मुहबत वाले होते कि दिल और जहांसे वो चाहते हैं मेरे काफी दोस्त हैं गुजराती और मुझे बहुत प्यार मिला यहां तक कि अमेरिका में मुझे बहुत प्यार मिला सबस्दाद साउथ अफरीका में गया था तो पब्लिक डिमांड पे तीन वार मुझे बुलाया शोज के लिए और उनका अतना प्यार मिला मुझे बहुत ज्यादा अच्छा मौमद जी आपको जैसे गुजरात पसंद आया गुजराती पसंद आया तो जामनगर के बारे में क्या बताना चाहते हैं सर जामनगर बहुत अच्छा है मैं घुमा भी हूँ काफी विरिंदर भाई हमारे जो ऑर्गनाइजर है और गुरूप के ऑनर और काफी अच्छे लोग हैं बहुत प्यार मिला जैसे कि गुजराती आई लव गुजराती जहां-जहां मैं गया मुझे प्यार मिला जामनगर म पिर उन्हों ऐसा अच्छा लगा इन लोगों को आपको देवदास में भी ब्रैक मिला जी हाँ तो देवदास की कुछ बातें सर देवदास का एक गीत है वह चांद जैसी लड़की जो आडियो में उदिजी का था फिल्म के अंदर मेरा रखा था तो बंसाली जी ने वह गा गाना ऐसा वह चांद जैसी वह फील करके कि शारुखान जब फर्स टाइम एश्वरियों को देखते हैं तो वह लेटी हुई है वह जूले में और चांद निकला होगा है और उसमें वह गाना वह चांद जैसी लड़की पिक्चराइज किया बंसाली जैने का रफिस आपको याद करो चांद रवसा गाल रफिस आपको याद करो तो कुछ भी सुकुन मिलदा था मैं को कमाल है रफिस सहाब मालिक ऐसा इनसान और ऐसी आर्टिस कभी पैदा नहीं होंगे अच्छा जाते जाते हैं हमारे दर्शकों को और हमारे जामनगर के कलाकारों को कुछ मैसेज देना चाते हैं बस मैं यही कहूंगा कि ऐसे ही प्यार बनाए रखें जैसे आप मुझे प्यार दिया और सब को प्यार देते हैं जामनगर के वासी और बस मेरी दुआए आशिरवाद हैं बच्चों खूब अच्छे से पढ़ो अच्छा देश का नाम रोशन हो जामनगर का कि जो मुझे ना पसंद हो मुझे तो सभी पसंद है तो सभी हो जाएं सभी कहा देंगे में इतना वक्त नहीं आप बताएं सभी के लिए हम रात के शो में आए तो सरूर उसमें इंजॉय करेंगे फिर भी रफिस आप की जैसे बरसी दी कल 31 तो उनकी याद में मैं एक के खुश रहना मेरे यार नफरत की दुनिया को छोड़ के प्यार की दुनिया में खुश रहना मेरे यार इस जूट की नगरी से तोड़ के ना ताजा प्यारे अमर रहे तेरा प्यार खुश रहना मेरे यार खुश रहना मेरे यार मित्रो नफरत नी दुनिया ने छोड़ी ने खुशी नी आ दुनिया नो संदेश वापनार महम्मद सलामत नोबतना अल्पसावाद साथे आपड़ी वच्चे उपसी तता नोबतना माध्यमती घणा बदा कला करो ना प्लेटफोर्मू पर आपड़े लाव्याची एमानो एका वधारों महम्मद सलामत महम्मद सलामत ने जीवन सलामत रहे आने अमनो गड़ू आउना आउ कायम रहे एवा रफीश आपना आशिरवाद साथे दन्यवाद